वंदे मातरम Network10 पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दीपिका सिंह। chhattisgarh की राज्यपाल अनुसुईया उइके ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर योग किया और लोगों को योगासन कर स्वस्थ रहने का संदेश दिया। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज योग विद्या का समूचा विश्व लाभ ले रहा है, भारत के लिए ये गौरव की बात है। और chhattisgarh में 8वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की रौनक देखने को मिली है और कुछ तस्वीरें अब आपको हम दिखाते हैं। और तस्वीर जो आपको दिखाने जा रहे हैं वो है मुंगेली की, जगदलपुर की, बिलासपुर की, कोरबा की और बालोद की ये तस्वीरें हैं। मुंगेली में जहां विभिन्न ऐतिहासिक, धार्मिक और पर्यटन स्थलों समेत शासकीय और अशासकीय शालाओं में योगाभ्यास कार्यक्रम का आयोजन किया गया। और chhattisgarh पर्यटन मंडल के अध्यक्ष अटल श्रीवास्तव, chhattisgarh राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष थानेश्वर साहू ने chhattisgarh महतारी की पूजा अर्चना कर राजकीय गीत के साथ कार्यक्रम का शुभारंभ किया। और वहीं जगदलपुर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर सीआरपीएफ 241 बस्तरिया बटालियन ने योगाभ्यास कर लोगों को योग के प्रति जागरूक किया। योगाभ्यास में सीआरपीएफ के अधिकारी, महिला, पुरुष जवानों के साथ ही आत्मानंद स्कूल के छात्र भी मौजूद रहे। और साथ ही साथ जगदलपुर पर स्थित बीजेपी कार्यालय में प्रदेश महामंत्री किरण सिंह देव की उपस्थिति में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर योग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। भारतीय जनता पार्टी जिला ने जगदलपुर के 11 मंडलों में योग का कार्यक्रम आयोजित किया। कोरबा में 8वीं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर जिला स्तरीय मुख्य कार्यक्रम घंटाघर स्थित ओपन थिएटर में आयोजित किया गया। तो वहीं बालोद में भी योग दिवस का आयोजन किया गया।
इस वर्ष जो योग दिवस की थीम थी वो मानवता के लिए योग थी और जैसा कि हम सबको निर्देश था कि ये कार्यक्रम हमें ऐतिहासिक, धार्मिक, पौराणिक जगहों पर कहना है, तो यहाँ पर मदकू द्वीप में जिला स्तरीय कार्यक्रम किया गया। बाकी जो हमारे अन्य स्थल है, अमर टापू है, खुड़िया है, वहाँ पर भी कार्यक्रम किए गए। जिले मुख्यालय पर भी करीब 800-900 लोगों ने एक साथ योग किया।
तो योगा का उद्भव ही हमारा देश से है और हमारा ऋषि मुनियों से ये शुरू किया था, आपको मालूम है पतंजलि का योगा सूत्र के बारे में। तो अभी इस बार का जो थीम है योगा फॉर ह्यूमैनिटी, यह है योगा मानवता के लिए योगा है। तो इसका थीम को लेके हम लोग योगा का ज़्यादा पब्लिसिटी देना चाहता है। तो खाली तो हम लोग का फोर्स है तो हमारे कैंप के अंदर तो वैसे ही करता है। तो आज का दिन में हमने ऐसा किया था, हमारा जो बगल में है आत्मान जो पब्लिक स्कूल है जो तोकापाल का, उधर के बच्चों को भी हमारे शामिल किया।
आज 8वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर मैं सभी को बहुत बधाई देती हूँ और सबसे आग्रह करना चाहूँगी कि जीवन में योग को उतारें।
रख देना यार थोड़ा, एकदम मुंह को जा रहा है ना, नीचे रखो ना थोड़ा। आईडी नीचे करो ना, बस बस।
कोरोना काल में ये स्थापित हुआ है कि हिंदुस्तान में योग करने से जो फेफड़ों को ताकत मिलती है, उसकी वजह से बहुत से लोगों ने इस बीमारी पर जीत हासिल की। और योग से शरीर दिन भर, जैसा डांगी जी ने बताया कि दिन भर शरीर में फुर्ती का संचार होता है और आप अपने कामों को बेहतर ढंग से कर पाते हैं। तो विज्ञान भी यही कहता है कि जब शरीर में रक्त में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में घुल करके और शरीर के हर अंग तक जाता रहेगा, तब तक आपको आयु का पता नहीं लगेगा, आप स्वस्थ हैं।
मुँह चमक रहा है ग्रैंड वाला।
और वहीं कोरबा में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने हर सरकारी दफ्तर में chhattisgarh महतारी की तस्वीर की अनिवार्यता जारी कर दी है और इसको लेकर मुख्यमंत्री बघेल ने ट्वीट भी किया है, जिसके बाद chhattisgarh के आइडियल कहे जाने वाले पुलिस कप्तान भोजराम पटेल ने इसका पालन करने के निर्देश भी सभी थाना और चौकियों को दे दिए हैं। एसपी के निर्देश का पालन करते हुए जिले के बालको थाना में तस्वीर लगाकर राज्य गीत की भी शुरुआत की गई।
ये हमारे प्रदेश के मुखिया माननीय सीएम साहब के द्वारा कल दिनांक को एक ट्वीट किया गया है, जिसमें chhattisgarh महतारी को हर सरकारी कार्यक्रम में करना है, मूर्ति लगाया जाना है, फोटो लगाना है, चित्र लगाना है बोल के। तो जिसमें हमारे पुलिस कप्तान श्री भोजराम पटेल जी द्वारा पूर्व में ही राज्य गीत को सभी थाना चौकियों में प्रातः गणना के समय स्थापित करने निर्देश दिया गया है। उसी तारतम्य में कल होने पर तुरंत तत्काल सभी थाना चौकियों में लगाने के निर्देश प्राप्त हुआ है, जिस पर हमारे बालको थाना में आज हम लोग chhattisgarh महतारी की चित्र लगाए हैं और हमारे राजकीय जो chhattisgarh की गीत है उसको आज उसके चित्र के सामने माल्यार्पण कर उसमें चित्रगान किया गया है।
और बेमेतरा में जिला प्रशासन ने खुद ग्रामीणों के बीच पहुंचकर उनकी समस्याओं का मौके पर ही निराकरण किया है। विकासखंड नवागढ़ के सुदूरवर्ती गांव मोहतरा में मानसून की रिमझिम फुहारों के बीच जन चौपाल शिविर का आयोजन किया गया। जन चौपाल शिविर में मांग और शिकायत के करीब 266 आवेदन थे, जिनमें से 178 आवेदनों का मौके पर ही निराकरण किया गया है। साथ ही साथ जन चौपाल शिविर में समस्याएं सुनकर मौके पर निस्तारण किया गया है। आमतौर पर ग्रामीणों को अपनी समस्याओं के निदान के लिए जिला मुख्यालय आना पड़ता है, लेकिन इस शिविर के जरिए ग्रामीणों के आने जाने का समय, किराया और ईंधन की बचत हुई है। और chhattisgarh के कोरबा में सड़क हादसे में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है और दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। वहीं घायलों को निजी अस्पताल में फिलहाल भर्ती करा दिया गया है। घटना की सूचना पर पुलिस पहुंची और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। बता दें कि कोरबा के रिंग रोड पर एक कार अनियंत्रित होकर पुल से नीचे जा गिरी थी, जिसमें कई लोग घायल हुए हैं।
और पुराने विवाद को लेकर दो भाइयों के साथ गाली गलौज करते हुए जान से मारने की धमकी दी गई है और मारपीट भी की गई है। आरोपियों ने धारदार हथियार भी रखे हुए थे। आपको बता दें कि CSEB चौकी क्षेत्र के पास गेरवा घाट बस्ती में पारिवारिक विवाद के चलते दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया और इनमें दो लोगों को गंभीर चोटें आई हैं। और शिकायत मिलने पर चौकी पुलिस ने कई धाराओं में दो महिला समेत 7 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें से दो नाबालिग शामिल हैं।
ये दिनांक 7 जून का मामला था। गेरवा घाट निवासी सोनू मलिक ने आके प्रथम सूचना पत्र दर्ज कराई थी कि उसके मोहल्ले के रहने वाले राम लखन केवट और उसके परिवार वालों ने मिलकर उसके ऊपर जानलेवा हमला किया है, जिसमें प्रार्थी को काफ़ी चोटें आई थी। तत्काल पंजीबद्ध कर अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया था। बाद में डॉक्टर साहब की रिपोर्ट के आने के बाद इसमें धारा 324 और 25-27 आर्म्स एक्ट जोड़ा जाकर अभी 7 लोगों को गिरफ्तार किया गया।
और chhattisgarh के बालोद जिले में मानसून आगमन के पहले किसानों ने खेतों में रबी फसल के अवशेषों को जलाकर साफ सफाई कर ली थी। अब जमीन की उर्वरकता को बढ़ाने के लिए किसान खेतों में गोबर खाद डाल रहे हैं। आपको बता दें कि प्रदेश में परंपरागत और आधुनिक दोनों तरह से फसल की जाती है और सुविधा संपन्न किसान ट्रैक्टर और अन्य कृषि यंत्रों का जमकर उपयोग करते हैं। हफ्ते भर के अंदर दो बार हुई बारिश से मिट्टी में नमी है और किसान ये कह रहे हैं कि खेत तैयार हैं, अच्छी बारिश होते ही खुर्रा की बोनी कर दी जाएगी। साथ ही साथ कहीं बुआई भी शुरू हो गई है। दरअसल आधुनिक मशीनों के आ जाने से मजदूरों पर निर्भरता काफ़ी हद तक कम हो गई है और खेती करना पहले से सरल ज़रूर हो गया है, लेकिन लागत भी काफ़ी हद तक बढ़ गई है। ट्रैक्टर की बहुउपयोगिता ने परंपरागत खेती के ढर्रे को पीछे छोड़ दिया है।
देखिए, मानसून लग चुका है और chhattisgarh में लगभग जिस प्रकार से वर्षा हुई है, लोगों का धान बोनी शुरुआत हो गया है और दो फसल लेने वाले जो लोग हैं अन्य फसल वो भी अब थरहा डालना, अन्य काम, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा थरहा डालने का काम चल रहा है। मैं जैविक खेती के रूप में भी 4-5 एकड़ पे काम करता हूँ। मेरे साथ के किसान साथी लोग भी उससे जुड़ेंगे, भी उपजाऊ रहेगी और अनाज भी जो हम खाने के रहेंगे वो उसमें भी प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होगी। और हम सबको किसी प्रकार से आज जो कैंसर से लेकर दुनिया भर बीमारी देखने मिल रहा है, गरीब से गरीब आदमी हार्ट अटैक और ये वो की बीपी शुगर की परेशानी आ रही, ये सब जो है जैविक खेती होने से नहीं आएगा।
जिला बालोद में अभी 92.7 मिलीमीटर वर्षा हो चुकी है।
कृषक अभी धान के साथ दलहन तिलहन फसलों की भी बुआई की तैयारी कर रहे हैं और अभी गुणवत्तापूर्ण बीज और उर्वरक की व्यवस्था कृषकों के लिए की जा रही है। विभिन्न योजनाओं के माध्यम से कृषकों को बीज जैसे राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, अक्ति बीज संवर्धन योजना, नेशनल मिशन और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, इसके अलावा हमारे पास और भी योजनाएं हैं, जैविक खेती मिशन, इन योजनाओं के माध्यम से कृषकों को लाभान्वित किया जा रहा है।
और फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, फौरन लौटेंगे।